तो दोस्तों आपको पता है इस साल मतलब 2019 की अप्रैल महीने में इलेक्शन स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों ये जो इलेक्शन होगा ये कुछ अलग तरीके से होगा, आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो का आप अंत तक देखिए, उसके बाद आप एक नया वोटर्स है नहीं तो भी चलेगा, लेकिन दोस्तों आप एक पुराना वोटर्स है मतलब आप खुद एक वोटर्स है तो आपको इस वीडियो देखना पड़ेगा और आप सही तरीके से किस तरीके से वोट दे पाओगे उसके बारे में भी बताऊंगा और आपको ज़्यादातर जानकारी इस वीडियो के अंदर मिलेगा। आप इस वीडियो को देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। और अभी तो आप मेरे वीडियोज़ देख के अमेजन का पे बैलेंस अर्न कर सकते हैं। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए इस वीडियो जरूर देखिए, आप समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों आपका बिना टाइम वेस्ट करके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको पता है इस साल मतलब 2019 की अप्रैल महीने में सेकंड हफ्ता में इलेक्शन स्टार्ट हो जाएगा एक सिलेक्टेड एरिया में। तो आप पहला वोटर्स है मतलब आप एक नया वोटर्स है, नहीं तो दोस्तों आप एक पुराना वोटर्स है। तो दोस्तों इस साल में आपको EVM machine के द्वारा वोट देना पड़ेगा। तो दोस्तों किस तरीके से आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, तो दोस्तों आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्क्रीन पर चलते हैं, वहाँ पर ही आपको समझाऊंगा।
तो यहाँ पर हम लोगों ने आ चुके हैं स्क्रीन पर और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है EVM machine. तो फ्रेंड्स आपको पहले बता देता हूँ ये EVM का फुल फॉर्म क्या होता है। EVM का फुल फॉर्म ये है कि Electronic Voting Machine. और दोस्तों आपको Electronic Voting Machine मतलब EVM के अंदर दो पार्ट आपको देखने को मिलेगा, एक हो गया है CU- Unit और दूसरी हो गया है कि Ballot unit. तो दोस्तों EVM बहुत सारे लोगों ने बोलता है कि EVM मतलब ये जो CU- Unit इसको EVM कहता है, लेकिन गाइज आपको पता होना चाहिए ये EVM Ballot unit और CU- Unit ये दोनों मिला के EVM कहता है। और दोस्तों इस साल आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा, नया सामान देखने को मिलेगा। आप अपना वोटिंग कंपार्टमेंट के अंदर जो हो गया है कि VVPAT. तो गाइज ये VVPAT क्या होता है, Voter verified paper audit trail. तो गाइज ये voter verified paper audit trail machine इसमें आपको कुछ देखने को मिलेगा, मतलब जिस तरीके से क्या होता है आप किसी भी दुकान पर जाते हैं और किसी भी प्रिंट आउट निकलना चाहता है आप देखने के लिए, सेम काम यहाँ पर भी VVPAT करता है। तो गाइस ये जो EVM machine कुछ दिन पहले चल रहा था कि ये जो मशीन इसको हैक किया जा सकता है, लेकिन गाइस आपको बताऊंगा कि इसमें किसी भी तरह का ब्लूटूथ का इस्तेमाल नहीं होता है। Networking system, wifi system, remote control किसी भी तरीके से इस मशीन को आप दूसरी साइड से मतलब बाहर से कंट्रोल नहीं कर पाओगे। ये जो मशीन ये सिर्फ और सिर्फ वायर से ही कनेक्टेड होता है। तो गाइस इस बार बात आता है जो EVM machine ये कितना ज्यादातर वोटिंग काउंट कर पाएगा। तो गाइस ये जो मशीन इसमें आपको मैक्सिमम 3480 वोट टोटल काउंट कर पाएगा ये मशीन, इससे ज्यादा वोट काउंट नहीं कर पाएगा, मतलब 3480 तक वोट ये काउंट कर पाएगा, उससे ज्यादा वोट ये मशीन नहीं काउंट कर पाएगा। तो गाइस इसमें बात आता है कि ये जो VVPAT machine इसके अंदर भी 3480 कागज का स्लिप इसके अंदर मिलेगा। तो गाइस इस बार बताऊंगा कि ये जो EVM machine किस तरीके से वर्क करेगा। तो गाइस EVM machine वोटिंग सेंटर तक आने के बाद इस मशीन को जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स होता है, पोलिंग एजेंट होता है, वो सब लोग मिलके इस मशीन को सबसे पहले टेस्टिंग किया जाएगा। जब इस मशीन का टेस्टिंग कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद मशीन को इस तरह से सील किया जाएगा, जो आपको यहाँ पर दिख रहा है, इस तरह से इस मशीन को सील किया जाएगा। उसके बाद वोट स्टार्ट हो जाएगा। तो आप जाके वोट दोगे तो आपको एक नया काउंटर मिलेगा जो कि वोटिंग कंपार्टमेंट है। तो गाइस इस वोटिंग कंपार्टमेंट के अंदर आपको दो मशीन देखने को मिलेगा, एक देखने को मिलेगा Ballot unit और गाइस दूसरी आपको मिलेगा VVPAT है। तो गाइस ये जो दो मशीन आप खुद ही इस दोनों मशीन को देख पाओगे और दूसरी किसी भी लोगों ने इस मशीन को नहीं देख पाएगा। तो इसमें आपको किसी भी बटन प्रेस करोगे, मान लीजिए यहाँ पर धनुष बाण को वोट देना चाहता है, तो इस बटन को आप जब प्रेस करोगे साइड में आपको एक रेड कलर का लाइट ब्लिंक करेगा। वो लाइट जब ब्लिंक करेगा तो आपको पता होना चाहिए, आप समझ पाओगे कि मेरा वोट काउंट हो चुका है। उसके साथ साथ VVPAT machine के अंदर भी एक स्लिप आपको देखने को मिलेगा, जो स्लिप आपको तो नहीं दिया जाएगा, लेकिन बाद में किसी भी पार्टी रिकाउंटिंग के लिए अप्लाई करेगा कमीशन के पास, तो कमीशन उन लोगों को अप्रूव करेगा, तो तब जाके रिकाउंटिंग होगा। तो इसमें जो कुछ भी स्लिप मिलेगा वो स्लिप काउंट किया जाएगा। इस स्लिप के अंदर आपका सीरियल नंबर मिलेगा और जिसको आप वोट डाला है उसका लोगो और नेम भी पार्टी का मिलेगा। तो इसमें VVPAT machine के अंदर और कुछ भी आपको नहीं मिलेगा और ये जो स्लिप, ये स्लिप नीचे में जमा किया जाएगा, जो स्लिप बाद में किसी भी रिकाउंटिंग के लिए अप्लाई किया जाएगा। तो गाइस इस बार बात आता है इसमें आपको टोटल कितना बटन्स देखने को मिलेगा। तो 2014 से पहले जितना भी मशीन मतलब जितना भी EVM machine तैयार हुआ था उसमें टोटल आपको 16 बटन, 16 यूनिट, 16 सिंबल देखने को मिलता था। लेकिन गाइस अब इस बार मतलब 2014 के बाद जितना भी EVM machine मतलब Ballot unit तैयार हुआ है इसमें आपको टोटल 20 सिंबल देखने को मिल सकता है। तो इसमें लास्ट में आपको एक नया ऑप्शन, मतलब ये सबसे पहले भी थे लेकिन इसमें आपको एक सिंबल दिखेगा जो कि है नोटा। मतलब इसमें आपको क्या समझना चाहिए, नन ऑफ this above, मतलब आप किसी को भी नहीं वोट देना चाहेंगे तो आप नोटा को चुन सकते हैं। नोटा की मतलब आप किसी भी पार्टी को सिलेक्ट नहीं करोगे, आप अपना वोट दोगे लेकिन किसी भी पार्टी को दोगे नहीं। तो वोट देना तो मैंडेटरी है, वोट देना ही चाहिए, वोट आपको देना ही पड़ेगा। लेकिन आप किसी भी पार्टी को वोट देना नहीं चाहता है तो इसलिए आपको लिए एक बटन, एक सिंबल है जो कि है नोटा। अब इस बटन को फ्रीज करके अब अपना वोट कमीशन के अंदर जमा करवा सकता है। तो गाइस और कुछ नहीं, इस वीडियो के अंदर आप जाइए, आप अपना वोट सुरक्षित दीजिए, सही तरीके से दीजिए। आप अपना वोटिंग खुद देख पाओगे, खुद इस्तेमाल कर पाओगे, खुद जान सकते हैं, खुद समझ पाओगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करके जाना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सबको इस वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि सबको इसके बारे में एटलीस्ट मालूम चल जाएगा, तब जाके सही तरीके से वोट दे पाए। बस इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।